नमस्कार, VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज की हेडलाइंस पर। Nagpur शहर में 300 ऑटो चालकों पर आपराधिक मामले, अपराध करने वाले सभी ऑटो चालकों का परमिट होगा रद्द, पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने दी जानकारी। Nagpur के सदर फ़्लाइओवर से नीचे गिरकर युवक की मौत, वाहन से नियंत्रण छूटने के कारण हुआ दर्दनाक हादसा। और Nagpur में गर्भवती महिला को पुलिस ने अस्पताल पहुंचाया, हुई डिलीवरी। गंगा जमुना परिसर में घूम रही थी गर्भवती महिला, दर्द से तड़पने पर पुलिस ने की मदद। और अब खबरें विस्तार से। Nagpur में अपराध कम करने के उद्देश्य से अब शहर के 19,000 ऑटो चालकों का क्रिमिनल रिकॉर्ड की जांच Nagpur पुलिस द्वारा की गई, जिसमें 300 ऑटो चालकों के खिलाफ क्रिमिनल रिकॉर्ड पाए गए, जिनकी परमिट रद्द करने की कार्रवाई Nagpur पुलिस ने शुरू कर दी है। जबकि 2200 ऑटो चालकों पर वाहन नियमों की धज्जियां उड़ाने के चलते उनका भी परमिट कैंसिल किए जाने वाला है, ऐसा Nagpur शहर पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने जानकारी दी है। Nagpur में पिछले दिनों एक ऑटो में एक लड़की के साथ बलात्कार करने की घटना सामने आई थी, जिसमें कुछ ऑटो चालक को भी Nagpur पुलिस ने धर दबोचा था। इस बात की गंभीरता को देखते हुए अब Nagpur पुलिस ऑटो चालकों का रिकॉर्ड खंगाल रही है, जिसमें शहर भर के 19,000 ऑटो में 300 ऑटो चालकों के खिलाफ आपराधिक मामले और 2200 ऑटो चालकों पर परिवहन नियमों की धज्जियां उड़ाने के मामले दर्ज हैं, जिनके परमिट Nagpur पुलिस रद्द करने वाली है। जबकि 285 ऑटो स्टैंड के अलावा अब शहर में किसी अन्य जगह ऑटो कोई स्टैंड नहीं कर पाएगा। ऐसी जानकारी Nagpur शहर पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने मीडिया को दी।
ते आत्तापर्यंत जी उन्नीस हजारपैकी जे सुरू करण्यात आलेली आहे, आत्तापर्यंत आजपर्यंत जी रेकॉर्ड तपासली तपासण्यात आली त्यामध्ये तीनशे ऑटो रिक्षाज परमिट होल्डर्स असे आहे ज्यांच्यावर क्रिमिनल रेकॉर्ड आहे. ती क्रिमिनल रेकॉर्डवर असलेले त्यांच्यावर प्रतिबंधक कारवाई पण होईल आणि ऑटो रिक्षाची त्यांची परमिट पण रद्द करण्यात येईल, कारण अशा प्रकारचे गुन्हेगार प्रवृत्तीचे लोक ऑटो रिक्षाज चालवणे हे, हे, हे कायदा सुव्यवस्था आणि लोकांची सुरक्षाची दृष्टिकोनातून उचित नाही अशी आमची धारणा आहे.
काही ना काही तुम्ही.
आम्ही सगळ्यांसोबत चर्चा करण्यास तयार आहोत, परंतु सगळ्यांना हे, अ, ठामपणे त्यांना हे धारणा असायला पाहिजे की जे उल्लंघन आहे किंवा जे बेकायदेशीर कृत्य आहे हे शहरात चालणार नाही आणि जे जर कोणी असा केला तर त्यांच्या विरुद्ध कारवाई.
सदर फ्लाईओवर पर गुरुवार की शाम भयानक हादसा हुआ। काटोल रोड से आरबीआई चौक की तरफ आ रहे दोपहिया वाहन सवार का नियंत्रण बिगड़ गया। वाहन सीधे सुरक्षा दीवार से जा भिड़ा। टक्कर लगने के बाद युवक दीवार से उछलकर सीधे नीचे गिर गया। घटना की जानकारी मिलते ही सदर पुलिस मौके पर पहुंची। उसे उपचार के लिए अस्पताल ले जाया गया, जहां कुछ समय बाद ही मौत हो गई। मृतक काटोल निवासी जीवन मानिकराव जुमना के बताया गया।
पुलिस ने बताया कि जीवन मुंबई की एक कंपनी में नौकरी करता था। छुट्टी लेकर काटोल आया था। उसकी बड़ी बहन Nagpur में रहती है। बहन से मिलने के लिए गुरुवार की शाम के दौरान अपनी दोपहिया वाहन पर अजनी जा रहा था। फ्लाईओवर के वाई पॉइंट की टर्निंग पर उसका वाहन से संतुलन छूट गया। गाड़ी स्लिप होकर सुरक्षा दीवार से टकरा गई और जीवन पुल से नीचे जा गिरा। नीचे भी वह बिल्कुल एक कार के सामने गिरा। बुरी तरह जख्मी होने के कारण स्थानीय नागरिकों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। खबर मिलते ही सदर के थानेदार विनोद चौधरी अपने दल के साथ मौके पर पहुंचे। तुरंत जीवन को मेयो अस्पताल ले जाया गया। उपचार के दौरान उसकी मौत हो गई। जीवन ने हेलमेट भी पहन रखा था, लेकिन बेल्ट नहीं बंधा होने के कारण हेलमेट सिर से निकलकर गिर गया। पुलिस ने आकस्मिक मृत्यु का मामला दर्ज कर जांच आरंभ की है।
Nagpur शहर के रेड लाइट एरिया में पुलिस ने अब भी देह व्यवसाय बंद करवा रखा है। परिसर में पुलिस तैनात है और वहां किसी बाहरी व्यक्ति को जाने की अनुमति नहीं है। उधर निर्वाह का साधन छीन जाने से सेक्स रैकेट चलाने वाले पुलिस को कोस रहे हैं, लेकिन बुधवार को पुलिस ने एक बार फिर मानवता की मिसाल पेश की। एक मतिमंद गर्भवती महिला को अस्पताल पहुंचाकर उसकी डिलीवरी कराई गई।
इन दिनों गंगा जमुना में चप्पे चप्पे पर पुलिस का पहरा है। दोपहर के वक्त परिसर में एक महिला घूमती दिखाई दी। वह गर्भवती थी। यहाँ तैनात महिला पुलिसकर्मियों ने उससे पूछताछ की, लेकिन वो जवाब देने में असमर्थ थी, जिससे उसके मतिमंद होने का पता चला। अचानक ही वह दर्द से तड़पने लगी और जोर जोर से रोने लगी। पुलिस ने तुरंत अपना पेट्रोलिंग वाहन बुलाया। महिला को मेयो अस्पताल पहुंचाया गया। डॉक्टरों ने लेबर पेन होने की जानकारी दी और बताया कि तुरंत उसकी प्रसूति करवानी होगी। बहुत संवेदनशीलता बरतते हुए पुलिस ने उससे दोबारा नाम पता पूछा। महिला ने अपना नाम छाया बताया और कहा कि लालगंज परिसर में रहती है। कुछ महिला कर्मी अस्पताल में ही रुक गई, जबकि कुछ ने लकड़गंज थाने के स्टाफ के साथ उसके परिजनों की तलाश की। लालगंज परिसर के घर घर में जाकर जांच पड़ताल की गई। स्थानीय नागरिकों की भी मदद ली गई और आखिर छाया का घर मिल गया। छाया की मां मीरा धकाते ने पुलिस को बताया कि बेटी विवाहित है और गर्भवती है। रात में परिवार सो रहा था, इसी दौरान वह घर से निकल गई। तुरंत मीरा को अस्पताल पहुंचाया गया। इसी दौरान छाया ने एक बच्चे को जन्म दिया। डॉक्टर ने बताया कि छाया और बच्चा दोनों पूरी तरह स्वस्थ है। मदद कार्य में जुटी महिला पुलिस की टीम बच्चे को देखने पहुंची। सभी ने उसे आशीर्वाद दिया।
होटल व्यवसायी के साथ चल रहे विवाद के बाद साथ रहने वाली महिला ने फ्लैट से लाखों रुपयों का सामान चोरी कर लिया। व्यवसायी आठ रास्ता चौक निवासी राजेश अशोक कुमार सेलारका की शिकायत पर जरीपटका पुलिस ने इंपेरियल हाइट कड़बी चौक निवासी उपविंदर कौर उर्फ मिनी पाल वीज, रचिता वीज, जगवीर वीज और चिंटू वीज के खिलाफ मामला दर्ज किया है।
पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार राजेश और मिनी पाल नंबर 2018 से एक साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहते थे। उन्होंने साथ रहने के लिए इंपेरियल हाइट में फ्लैट खरीदा था। यहाँ इम्पोर्टेड फर्नीचर भी खरीदा था। कुछ समय साथ रहने के बाद दोनों के बीच विवाद होने लगे और मिनी पाल की शिकायत पर पुलिस ने राजेश के खिलाफ मामला भी दर्ज किया। इसके बाद से राजेश अपने फ्लैट पर नहीं गए। 13 जुलाई को उन्हें पड़ोसी ने फोन करके बताया कि मिनी पाल उनके फ्लैट का सामान माल वाहन में डालकर ले जा रही है। चूँकि कोर्ट ने राजेश को उस घर में जाने से मना किया था, इसलिए उन्होंने अपने भाई राकेश को जांच करने को कहा। राकेश अपार्टमेंट में पहुंचे तो चौकीदार ने बताया कि उपरोक्त नंबर के ट्रक में फ्लैट का सामान गया है। कथित आरोपी की गाड़ी भी उसके पीछे है। राकेश ने ट्रक और कथित आरोपियों की गाड़ी का पीछा किया। रामदासपेठ स्थित एक होटल की बेसमेंट में ट्रक चला गया और कुछ देर बाद खाली होकर बाहर निकला। राजेश ने बताया कि उनके सोने का ब्रेसलेट, तीन सोने के सिक्के, हजार डॉलर जूते, घड़ियां और घर का सारा सामान उपरोक्त आरोपियों द्वारा चोरी किया गया। जरीपटका पुलिस ने चोरी का मामला दर्ज कर जांच आरंभ की है। राजेश ने बताया कि उन्हें बदनाम करने के लिए झूठा मामला भी दर्ज करवाया गया था।
महानगर पालिका के सहयोग से जेसीआई Nagpur रॉयल द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में महापौर दयाशंकर तिवारी के हाथों Nagpur की अंतर्राष्ट्रीय महिला मुक्केबाज अल्फिया पठान को आउटस्टैंडिंग यंग पर्सन अवार्ड से सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में महापौर ने अल्फिया की मेहनत और लगन की तारीफ की। उन्होंने कहा कि मेहनत करने की चाह रखने वालों के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। यदि आप एक लक्ष्य निर्धारित करते हैं और उसे प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं तो आपको एक दिन सफलता जरूर मिलेगी।
अल्फिया ने मुक्केबाजी में उपराजधानी का नाम रोशन किया है। सत्कार समारोह में महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि Nagpur बॉक्सिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष होने के कारण वे Nagpur के मुक्केबाजों के संपर्क में रहते हैं। उन्होंने पहली बार जब अल्फिया को देखा था तो उसमें पदक जीतने की ललक थी। ये गर्व की बात है कि सफलता के इस मुकाम पर होने के बावजूद आज भी अल्फिया के पैर ज़मीं पर है, जो लड़कियों के लिए एक प्रेरणा है। दसवीं की परीक्षा और स्पोर्ट्स कैंप में एक ही समय पर चयन के बावजूद अल्फिया ने खेल को प्राथमिकता दी, जो इस अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी की स्पोर्ट्स के प्रति उसकी दृढ़ता को दर्शाता है।
वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है।
सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। नियम को ताक पर रखकर शराब दुकान को प्रचार का माध्यम बनाने संबंधी मामले में उत्पाद शुल्क अधीक्षक प्रमोद सोनाने ने आदेश जारी कर सभी निरीक्षकों से कहा है कि जल्द से जल्द शराब दुकानों से बोर्ड को हटाया जाए। साथ ही कार्रवाई की रिपोर्ट विभाग के अधिकारियों को देने को कहा है।
उल्लेखनीय है कि राज्य सरकार ने 27 अप्रैल 2018 में ही सर्कुलर जारी किया था, जिसमें पूरे नियम बताए गए थे। इसमें स्पष्ट रूप से व्याख्या की गई है कि शराब दुकानों में 60 बाय 90 सेंटीमीटर का बोर्ड लगाना बंधनकारक है। इससे बड़े बोर्ड का इस्तेमाल शराब दुकानों में नहीं किया जा सकता है। फलक और लाइसेंसधारी का नाम, लाइसेंस नंबर, पता और खुलने और बंद होने का समय ही लिखा होना चाहिए। इससे अधिक बड़ा बोर्ड या कुछ भी लिखा होना गलत होगा। इस आदेश में स्पष्ट लिखा है कि अगर दुकान पर जाहिरात फलक, glowing sign board, flex, neon sign board लगाया जाता है तो लाइसेंस नियम का उल्लंघन होगा और कार्रवाई की जाएगी। राज्य सरकार के आदेश के बाद अधीक्षक ने भी पत्र जारी किया, लेकिन निरीक्षकों के लिए यह अग्नि परीक्षा ही हो गई है, क्योंकि शहर में दर्जनों दुकानों पर विज्ञापन फलक लग चुके हैं और यह सब निरीक्षकों को मातहत ही हो रहा है। वे सभी कुछ देर रहे थे, फिर भी होने दे रहे थे। अब अधीक्षक के आदेश के बाद निरीक्षक विभागीय आदेश का पालन करेंगे या फिर शराब कंपनियों या दुकानदारों को राहत देंगे, ये देखना दिलचस्प होगा।
संपूर्ण देश के साथ ही Vidharbh के पर्यावरण के मूलभूत महत्व और जंगलों पर असर को लेकर उजागर हो रही जानकारी का हवाला देते हुए हाईकोर्ट की Nagpur बेंच ने विशेष रूप से पर्यावरणीय असंतुलन कारण सारस पक्षियों की प्रजाति पर पड़ते प्रभाव को लेकर स्वयं संज्ञान लेकर इसे जनहित में स्वीकार किया। इस पर न्यायाधीश सुनील शुक्रे और न्यायाधीश अनिल किल्लोर ने राज्य सरकार सहित तमाम संबंधित विभागों को नोटिस जारी कर 3 सप्ताह में जवाब दायर करने के आदेश दिए। अदालत ने पुणे के महाराष्ट्र स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड को प्रतिवादी के रूप में शामिल कर उसे भी नोटिस जारी किया।
अदालत ने आदेश में कहा कि पहले ही इस मुद्दे को लेकर हाईकोर्ट ने इसके महत्व को उजागर किया है, लेकिन यही रुकना संभव नहीं है। सारस पक्षियों की प्रजाति पर उभरते खतरे को देखते हुए पूरा मुद्दा न केवल Vidharbh बल्कि पूरे देश के लिए और वन तथा पर्यावरण की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो रहा है। इस तरह की प्रजातियों को बनाए रखने के लिए पर्यावरण का ध्यान रखना भी उतना ही महत्वपूर्ण है।
लगातार विलुप्त होती इस तरह की प्रजातियां भविष्य के लिए खतरे की घंटी होने की जानकारी याचिका में उजागर की गई। गत सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा कि पर्यावरण असंतुलन के कारण सारस पक्षी खतरे में है। यहाँ तक कि लगातार उनकी घटती आबादी के चलते अब ये प्रजाति भी विलुप्त होने की कगार पर पहुंच गई है। इस संदर्भ में विस्तृत याचिका पेश होना जरूरी है, जिससे प्रत्येक पहलुओं पर विस्तार से बहस हो सकेगी। अदालत ने अदालत मित्र को सटीक याचिका तैयार करने तथा प्रतिवादियों को याचिका की कॉपी उपलब्ध कराने के आदेश भी पहले ही दिन दे दिए थे। याचिका की प्रति मिलते ही सभी प्रतिवादियों को नोटिस जारी करने के आदेश दिए। अदालत ने राज्य के पर्यावरण मंत्रालय तथा वन विभाग के अलावा अन्य विभागों को नोटिस जारी कर तीन सप्ताह में जवाब दायर करने आदेश भी दिए।
जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे ने इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है कि पार्टी में किसी तरह की गुटबाजी चल रही है। उन्होंने कहा कि सभी सभापति भी कांग्रेस के ही हैं और किसी भी विषय पर समिति की बैठक में आने वाले प्रस्तावों, सुझावों व योजनाओं पर आपस में चर्चा कर सर्वानुमति से निर्णय लिए जाते हैं। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि विषय समितियों में शामिल विपक्षी सदस्य पदाधिकारियों के बीच गलतफहमी पैदा करने का प्रयास करने के लिए झूठे वक्तव्य दे रहे हैं, लेकिन वे अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो पाएंगे।
उल्लेखनीय है कि पिछले कुछ समय से कांग्रेस में ही असंतुष्ट गुट विपक्ष के साथ अध्यक्ष व अन्य पदाधिकारियों पर हमला करने से नहीं चूक रहा है। सत्ता पक्ष के कुछ कांग्रेस सदस्य ये भी आरोप लगाते हैं कि व्यक्तिगत लाभ की योजना और विकास योजनाओं की निधि सभापति अपने सर्कल में अधिक ले जा रहे हैं, उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है। दो दिन पहले ही अध्यक्ष द्वारा सभी कांग्रेस सदस्यों से चर्चा के लिए सरपंच भवन में एक बैठक भी रखी थी, लेकिन उसमें भी केवल 10 से 12 सदस्य ही आए। कुछ सभापति भी बैठक में नहीं आए थे। महिला व बाल कल्याण सभापति उज्ज्वला बोढारे ने बच्चों व महिलाओं को च्यवनप्राश वितरण के प्रस्ताव को अध्यक्ष द्वारा नामंजूर कर देने वाले विपक्षी सदस्य अग्रवाल के बयान को स्टंटबाजी बताया है। उन्होंने कहा कि विषय समिति की सभा में जून में च्यवनप्राश वितरण के लिए 50 लाख रुपए खर्च करने पर सर्वानुमति से प्रस्ताव पारित हुआ था। उसके बाद अगस्त में स्थायी समिति सभा में प्रशासकीय मान्यता के लिए उसे रखा गया, जिसे अध्यक्ष ने सर्वानुमति से मंजूर कर दिया। ये सभा की प्रोसीडिंग में भी उल्लेखित है। उन्होंने कहा कि जब लिखित में यह सब है तो वे कैसे ये कह सकते हैं कि अध्यक्ष ने प्रस्ताव को नामंजूर कर दिया है। उन्होंने अग्रवाल के वक्तव्य को सिरे से खारिज करते हुए कहा कि विषय को समझकर व अध्ययन कर विपक्ष सदस्यों को बयान देना चाहिए।
मालीनगर चौक से लेकर हुड़केश्वर सीमेंट रोड तक जानलेवा गड्ढों ने लोगों को परेशान कर रखा है। वहीं सीमेंट रोड पर भी कई जगह गड्ढे हो गए हैं। हुड़केश्वर पुलिस थाना रोड पर तो गड्ढों की भरमार ने वाहन चालकों की मुश्किलें बढ़ा दी है। परिसर की समस्या को लेकर प्रशासन को कई बार ज्ञापन दिए गए। इतना ही नहीं, गड्ढों पर पौधारोपण भी आंदोलन किया गया, लेकिन सुधार नहीं हुआ। गुरुवार को शिवसेना की ओर से गड्ढे भरने के लिए भीख मांगो आंदोलन भी किया गया।
आम्हाला भीक द्यावी.
आम्ही हे पैसे जमा करून महानगरपालिका आणि पी डब्ल्यू डीचे जे अधिकारी आहे त्यांना हे पैसे देऊ. त्यानंतर ते लोक हे गड्डे बुजवतील. म्हणून सर्व नागरिकांना विनंती आहे की ज्यांच्याकडे एक रुपया दोन रुपये असतील त्यांनी आम्हाला एक दोन रुपये चिल्लर द्यावे.
देऊ का?
भाऊ आमचे हा आमच्या भाऊनी पैसे दिलेले आहे कारण आपली महानगरपालिका आणि आपली पी डब्ल्यू डी ऑफिस खूप गरीब आहे, खूप गरीब आहे. भाऊ तुमचे नाव काय? श्रावण खुदरे भाऊ आमचे, यांनी रोडाच्या गड्डे बुजवण्याच्या कामासाठी दहा रुपये दिलेले आहे, कारण आपली महानगरपालिका खूप गरीब आहे आणि पी डब्ल्यू डी आपला खूप गरीब आहे. त्यांच्याकडे पैसे त्यांच्या घरी
मालगी नगर चौक से लेकर हुड़केश्वर रोड के बीच करीब 100 मीटर के पेंच पर डामरीकरण नहीं किया गया है। सीमेंट रोड बने दो वर्ष से ज्यादा का समय बीत गया, लेकिन न तो सीमेंटीकरण किया गया और न ही ड्रेनेज लाइन बनाई गई। इन दिनों डामर रोड पर दर्जनों गड्ढे हो गए हैं। इन जानलेवा गड्ढों में गिरकर अब कई लोग अपने हाथ पैर भी तुड़वा चुके हैं। पिछले दिनों शिवसेना की ओर से गड्ढों में पौधे लगाए गए। प्रशासन का ध्यान आकर्षित करने के बाद भी सुधार नहीं हुआ। शिवसेना शहर प्रमुख दीपक कापसे व उपशहर प्रमुख चंद्रशेखर श्रीराव के मार्गदर्शन में पूर्व उपशहर प्रमुख दीपक पोहनेकर के नेतृत्व में भीख मांगो आंदोलन किया गया। कार्यकर्ताओं ने चूना डालकर गड्ढों को दिखाने का प्रयास किया। इस दौरान सड़क से आने जाने वालों से भी भीख मांगी गई। लोगों ने आंदोलन को प्रतिसाद देते हुए डिब्बे में पैसे जमा किए। करीब 500 रुपए जमा हुए। अब कार्यकर्ताओं ने इस रकम में और कुछ रकम मिलाकर महापौर और मनपा आयुक्त को सौंपने का निर्णय लिया है।
Nagpur शहर में चर्चित मनीष श्रीवास हत्याकांड में crime ब्रांच ने रंजीत सफेलकर गैंग के खिलाफ 5000 पन्नों की चार्जशीट दायर की। इस मामले में रंजीत सफेलकर, शरद उर्फ कालू नारायण हाटे, भरत नारायण हाटे, हेमलाल गोरखा, विशाल नंदू मस्के, विनय कुमार बाथो, श्रीनिवास व्यनवार, रवि बागड़े और दिवाकर बबन कोतुलवार को गिरफ्तार किया जा चुका है। फिलहाल सभी आरोपी जेल की हवा खा रहे हैं।
शहर में चर्चित मनीष श्रीवास हत्याकांड में अपराधी रंजीत सफेलकर सहित उसके साथी सेंट्रल जेल में कैद है, जबकि चंद्रमणि नगर कामठी निवासी शैलेश मेश्राम, चितरंजन नगर निवासी अब्दुल ताज अब्दुल अजीज और शेख मोहतासिन शेख सरदार नामक आरोपी फरार है। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2012 में आरोपियों ने मनीष श्रीवास का अपहरण किया था। कामठी में फार्म हाउस में ले जाकर उसकी हत्या की। लाश के टुकड़े टुकड़े करके जंगल में फेंक दिया था। मनीष एक मामले में फरार था, इसलिए सभी को लग रहा था कि वह कहीं अंडरग्राउंड है। इसी वर्ष मार्च में पुलिस को कुछ जानकारी हाथ लगी। उस आधार पर सफेलकर और हाटे बंधुओं को गिरफ्तार किया गया। आरोपियों ने अपने साथियों के साथ मिलकर हत्या की वारदात को अंजाम देने की कबूली दी और प्रकरण का पर्दाफाश हुआ।
पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मौका भी लगाया। जांच पूरी होने के बाद गुरुवार को पुलिस ने मोका की विशेष अदालत के न्यायाधीश सलमान आजमी की अदालत में आरोप पत्र दायर किया। यह चार्जशीट 5000 पन्नों की होने की जानकारी मिली है। डीआईजी सुनील फुलारी और डीसीपी गजानन राजमाने के मार्गदर्शन में एसीपी भीमानंद नलावड़े ने प्रकरण की जांच की।
तो VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।